नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। आइए आज हम पान के पत्तों से किन किन रोगों को दूर भगा सकते हैं इस बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं और पान के फायदों के बारे में। पान से रोगों का आप उपचार कर सकते हैं। पान की संस्कृति, परंपरा, पूजा अर्चना और टोने टोटकों में बहुत अधिक महत्वपूर्ण स्थान है। सामान्यतः लोग इसे खाना खाने के बाद खाना पचाने के और मुंह के स्वाद के लिए खाते हैं। इसके अलावा धर्म संस्कार की क्रियाएं भी इसके बिना संभव नहीं हैं, किंतु बहुत कम लोग जानते हैं कि ये सिर्फ मुंह का जायका ही नहीं बेहतर करता है, बल्कि शरीर को अनेक तरह के रोगों से भी बचाता है और कई बीमारियों का उपचार करता है। पान को बनाने में अनेक चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि पान का पत्ता, कत्था, सुपारी और चूना इत्यादि। ये सब पदार्थ किसी न किसी रूप में मुंह के लिए लाभकारी होते हैं। तो आज हम पान के कुछ ऐसे ही औषधीय गुणों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो अगर आपको पायरिया रोग है तो ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें दांतों में पायरिया की शिकायत होती है और जिसके लिए वे अनेक तरह की दवाइयाँ खाते हैं और अनेक तरह के परहेज करने पर विवश हो जाते हैं, किंतु अगर वे पान में 10 ग्राम कपूर मिलाकर दिन में 3 से 4 बार पान का सेवन करते हैं तो जल्द ही इनकी पायरिया की शिकायत दूर हो जाती है। बस उनको एक बात की सावधानी ये रखनी पड़ती है कि वे कपूर मिले पान के रस को पेट में ना सटकें, बल्कि बाहर निकाल दें। मुंह का स्वास्थ्य। पान मात्र पायरिया ही नहीं बल्कि पूरे मुंह के लिए स्वास्थ्यवर्धक होता है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो बैक्टीरिया के प्रभाव को कम करते हैं और मुंह की दुर्गंध को भगाने में मदद करते हैं। इसमें इस्तेमाल किया जाने वाला कत्था, लौंग और इलायची मुंह को फ्रेश रखता है। जो व्यक्ति पान खाते हैं उनकी लार में एस्कॉर्बिक एसिड का स्तर भी सामान्य रहता है, जिससे उन्हें मुंह से संबंधित किसी भी रोग से सुरक्षा मिलती है। ये मसूड़ों की गांठ और सूजन को दूर करने में भी लाभकारी होता है। अगर आपको खांसी है, जी हाँ, जो व्यक्ति खांसी से परेशान रहते हैं उन्हें हल्दी को गर्म करके पान में लपेटना चाहिए और उसके बाद इसे चबाना चाहिए। अगर फिर भी खांसी नहीं रुक रही है तो आप हल्दी के साथ-साथ अजवाइन को भी मिला लें और इसे चबाएं, आपको जल्द ही आराम मिलेगा। अगर आपको जुकाम है, यानी कि खांसी के साथ साथ जुकाम का होना सामान्य बात है, किंतु जुकाम को दूर करने के लिए आप पान में थोड़ी सी लौंग मिला लें।
इससे जुकाम जल्दी पक जाता है और आपको आराम मिलता है। जिन व्यक्तियों को किडनी की समस्या है, वे दिन में दो बार सुबह शाम पान को अवश्य चबाएं। इससे इनके पेट की गंदगी साफ हो जाती है और किडनी की कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। किंतु आपको कुछ चीज़ों का परहेज करना आवश्यक है, जैसे कि अधिक मिर्च मसाला, शराब, अंडे, मांस और ऐसी चीज़ें जिसे पचाने में पाचन तंत्र को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, आपको नहीं खानी चाहिए। श्वसन श्वसन नली की प्रॉब्लम में पान को श्वास संबंधी या श्वास नली से जुड़ी अनेक तरह की बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है इनको ठीक करने के लिए। इसके लिए आप पान का तेल निकाल लें और उसे गर्म कर लें। गर्म करने के बाद आप इस तेल से अपने सीने को सेकें या अपने सीने की मालिश करें। आप इस उपाय को एक महीने तक अपनाएं, आपको खुद इसका लाभ महसूस होगा। पेशाब का कम आना, कुछ लोगों को अल्पमूत्र का रोग होता है जिसकी वजह से उन्हें पेट संबंधी अनेक रोग अपना शिकार बना लेते हैं। इस समस्या से बचने के लिए आप पान के पत्तों का रस निकालकर उसे पतले दूध के साथ लें। इस तरह आपका रुका हुआ पेशाब ठीक हो जाता है। त्वचा के निखार के लिए पान के पत्तों में कुछ एक ऐसे एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं जिनसे आपकी त्वचा के रंग में निखार आता है और आपका सौंदर्य बढ़ता है। ये आपके खून को साफ करके आपको कील मुहासों से भी बचाए रखता है। जिन लोगों को गठिया रोग है या शरीर के अनेक हिस्सों में सूजन है, उन्हें पान की पत्ती को पीसकर उसमें अरंडी का तेल मिलाकर एक पेस्ट तैयार करना चाहिए। इस पेस्ट को उन्हें उस जगह पर लगाना चाहिए जहां उन्हें सूजन की समस्या है। आपने देखा होगा कि जिन लोगों की नई नई शादी हुई होती है वे पान का अधिक सेवन करते हैं। इसके पीछे का कारण ये होता है कि पान के रोजाना सेवन से आपकी काम भावना बढ़ जाती है और आप अपने साथी के साथ बिताए गए उन पलों को और भी अधिक हसीन और खुशनुमा बना सकते हैं। पान सैलिवरी ग्लैंड को सक्रिय करता है, जिससे मुंह में पाचन के लिए जरूरी लार बनती है और खाना आसानी से छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाता है। इसका आपको कब्ज जैसी समस्या से भी निजात दिलाने में फ़ायदा मिलता है, क्योंकि पान पाचन तंत्र के लिए और किडनी के लिए फ़ायदेमंद है और ये खाने को पचाने के लिए लार भी बनाता है। तो इस तरह से शरीर की आंतें साफ रहती हैं और अल्सर का खतरा टल जाता है। पान में पाया जाने वाला एनाल्जेसिक तत्व सर दर्द में आराम देता है। साथ ही पान के पत्ते को घाव पर लगाने या पान के सेवन से घाव भी जल्दी भर जाता है। अगर आपको अधिक सर्दी लग रही है तो उस स्थिति में भी आप पान के पत्ते का प्रयोग कर सकते हो। इसके लिए आप पान में थोड़ा सा शहद मिला लें और इसके बाद इसका आनंद लेते हुए चबाएं। अगर आपके मुंह में छाले या जलन है तो आप पान का रस निकाल लें और उसे गर्म कर लें। इसके बाद आप इसे अपने छालों पर लगाएं।
आपको ज़रूर आराम मिलेगा। भूख को बढ़ाने के लिए कुछ लोगों का वज़न बहुत कम होता है तो कुछ को बहुत कम भूख लगती है, किंतु पान का नियमित रूप से सेवन करने से व्यक्ति की भूख और प्यास बढ़ जाती है और वो पेट भरकर खाना खाता है। भूख बढ़ाने के लिए अगर आप देशी पान का इस्तेमाल करते हो तो ये आपके लिए अधिक लाभदायक होगा। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आप सभी अगर पान का इस्तेमाल सही ढंग से करते हैं, जर्दे वाला पान नहीं, मीठा पान और उसकी पत्तियों का, इसके साथ खैर और चूना, इलायची, यानी कि सही चीज़ों का, अगर आप उसकी जगह नशे के लिए आप इसको इस्तेमाल करने लगते हैं, इसमें जर्दा इस्तेमाल करने लगते हैं, तो यही लॉस वाला आपके लिए हो जाता है। लेकिन पान का अगर सही ढंग से आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बेहद ही लाभकारी साबित होता है पान का पत्ता। तो ऐसे ही अगली कड़ी में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहतरीन किसी न किसी औषधि को लेकर के या उससे जुड़ी हुई जानकारियों को लेकर के आप सभी के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।